हेलो दोस्तों, और बढ़िया सब स्वागत है आप सबका हमारे और आपके प्यारे से चैनल Cooking Mukhiya पर। हर रोज़ सभी की एक ही परेशानी कि नाश्ते में ऐसा क्या बनाए जो टेस्टी के साथ साथ हेल्दी भी हो और कम समय में बन जाए, और वो भी घर के ही सामान से। तो चलिए रेसिपी को देख लेते हैं। यहाँ पे हमने एक पैन लिया है और इसमें हमने आधा टीस्पून घी लिया है। लहसुन को हमने भून लिया है। अब इसमें हम पानी डाल देंगे। तो जिस कटोरी से आप सूजी लें उसी कटोरी से आप पानी को डालें। यहाँ पे हमने दो कटोरी पानी लिया है। स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है और एक कटोरी यहाँ पे हमने सूजी डाल दी है। सूजी मोटी पतली कोई भी ले सकते हो। अब गैस की फ्लेम हमने अभी लो टू मीडियम रखी है और इसको हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे जब तक ये पैन ना छोड़ने लगे। तो देखिए ये पैन छोड़ने लगा है, ये डो फॉर्म में आ गया है। अब इसे हम ढककर पाँच मिनट के लिए रख देंगे। अब यहाँ हम सब्जियों को देख लेते हैं। तो एक गाजर, अदरक और हरी मिर्च को हमने बारीक चॉप कर लिया। गाजर को हमने ग्रेट कर लिया है। अब यहाँ पे हमने एक उबला हुआ आलू लिया है, इसको भी ग्रेट कर लिया है। और ये पनीर लिया। पनीर बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसकी जगह एक और आलू डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमने पनीर ग्रेट कर लिया है। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का लिंक आप तक पहुँच सके। तो यहाँ पे हमने स्वाद के अनुसार नमक, लाल मिर्च और एक टीस्पून हमने चाट मसाला डाल दिया है। इसे अच्छे से हम पहले मिक्स कर लेंगे। तो देखिए हमने इसे मिक्स कर लिया, ये डो फॉर्म में आ गया है। अब इसकी हम छोटी-छोटी सी गोलियाँ बना लेंगे। अब हम सूजी को देख लेते हैं। तो देखिए सूजी अच्छे से सेट हो गई है। नींबू के साइज़ का डोसे मिश्रण ले लेंगे। तो इसे अच्छे से पहले इस तरह से गोल कर लेंगे, जिस तरह से हम लोई को बनाते हैं। और इसमें हम इसको रख देंगे। चीज़ डालना बिल्कुल ऑप्शनल है। और जो हमने पनीर की स्टफिंग बनाई थी उसको हमने रख दिया है और अच्छे से इसे इस तरह से बंद कर देंगे। यहाँ पे हमने कंघी ली है, इस तरह से इस पर डिजाइन बना देंगे, इसे देखने में अच्छा लगेगा। आप अपने मन चाहे आकार की दे सकते हैं या फिर इस तरह से सादा भी बना सकते हैं। यहाँ पे हमने ऑयल पहले से ही गर्म करने के लिए रख दिया था, तो इसमें हमने नाश्ता को डाल दिया है। देखिए ये हमने चाकू से बनाया है। गैस की फ्लेम अभी हमने लो टू मीडियम रखी है।
दो से तीन मिनट के बाद इसे हमने पलट दिया है और अलट पलट कर हमने देखिए क्रिस्पी होने तक इसे सेक लिया है। तो एक हम आपको तोड़ के भी दिखाते हैं। देखिए कितना शानदार नाश्ता बन के तैयार हुआ है। Thanks for watching, take care, bye.